तो दोस्तों मैंने कुछ सामान मंगाया है अपने Garden ke liye, ये सब मेरे पास डिलीवर हो चुका है, तो इसकी हम unboxing करेंगे और देखेंगे। इसके अलावा क्या कुछ चल रहा है मेरे Garden में, बहुत कुछ चेंज हो गया है। मैंने नया शेडनेट के लिए बांस के जो फ्रेम मैंने बना रखे थे उन्हें हटा के मैंने लोहे का पूरा फिक्स शेडनेट लगाने के लिए फ्रेम बनवाया है। तो इसकी पूरी चीज़ें मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये देखिए, ये लोहे के फ्रेम से मैंने रॉड से बनवाया हुआ है। इसकी डिटेल वीडियो मैं आपके साथ जल्दी ही साझा करूँगा। अभी मैं आपको ऐसे ही दिखाता हूँ। बाकी हम आज की टॉपिक की बात करेंगे, unboxing करेंगे और कुछ updates जो मेरे पुराने videos पड़े हुए हैं उनके मैं आपको दिखाऊं। ये कुछ फ्लावर्स हैं जो मेरे Garden में अभी खिल रहे हैं। ये गेंदा है, गेंदे का फूल, और इसके अलावा देखिए ये बेगम बहार, जिनमें ढेर सारी कलियां और फ्लावर्स भी खिलने स्टार्ट हो गए हैं। और ये देखिए अभी मेरा लेटेस्ट वीडियो Bougainvillea पे, इसमें देखिए कितनी ज़्यादा इसकी growth है और इसमें काफ़ी ढेर सारी फ्लावरिंग भी स्टार्ट हो गई है। तो आप, और ये देखिए उससे पहले मैंने रोज़ की रिपोर्टिंग की थी अपनी। आप पौधा देखे होंगे उस समय, तो आप वीडियो देखे होंगे तो पता होगा कि पौधा बिल्कुल मुरझा सा गया था, और अब देखिए इसमें कितनी ढेर सारी growth है। इसके अलावा ये Bougainvillea का पौधा देखिए, इसमें कितनी सारी कलियां लगी हुई हैं, ढेर सारे फ्लावर्स इसमें दो चार दिन में आ जाएंगे। तो ये अपडेट थे कुछ दोस्तों मेरे Garden के। इसके अलावा अब हम आगे चलते हैं और unboxing की तरफ। इससे पहले दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आगे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको आसानी से मिलती रहें। दोस्तों ये मैंने ऑर्गेनिक बाज़ार डॉट नेट वेबसाइट से मंगवाया है। ये मेरे कुछ ग्रो बैग्स हैं जो मुझे अपने टेरेस पे, चूँकि काफ़ी सारी चेंजिंग की है मैंने, तो उसी में एक चेंज ये भी है कि मैं जो छोटे-छोटे से ग्रो बैग्स थे उन्हें हटा के मैं ये बड़े साइज़ के ग्रो बैग रख रहा हूँ, क्योंकि छोटे-छोटे ग्रो, ग्रो बैग में एक ही चीज़ के लिए थोड़ी स्पेस कम होती है और ये बड़े साइज़ के ग्रो बैग हैं तो इनमें एक ही स्पेस में ढेर सारी वेजिटेबल्स हम ग्रो कर सकते हैं। और चूँकि इनमें मिट्टी तो थोड़ी ज़्यादा लेती हैं ये गहराई, ये मैं आपको बता दूं कि तीन बाई तीन, तीन फुट लंबाई और तीन फुट चौड़ाई में ये ग्रो बैग है मेरा, जो पाइप के सपोर्ट से, पीवीसी पाइप के सपोर्ट से खड़ा रहता है। इन ग्रो बैग में जो स्क्वायर शेप में होते हैं इनमें थोड़ी प्रॉब्लम यही होती है कि जब इनमें हम अगर कोई सपोर्ट नहीं देते हैं तो ये एक तरफ सीधे रुक नहीं पाते हैं, तो इसलिए इन्हें पीवीसी पाइप के सपोर्ट के मदद से खड़ा करते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा है, तो इसे मैं फर्स्ट टाइम ट्राई कर रहा हूँ फ़िलहाल। इससे पहले मैंने एक मंगाया हुआ था तो वो पंद्रह इंच उसकी हाइट थी और दो फुट चौड़ाई थी, वो भी काफ़ी अच्छा। उसमें मैंने जो वेजिटेबल्स लगाए हैं उनमें काफ़ी अच्छी आ, मुझे growth देखने को मिली है, काफ़ी पॉजिटिव रिजल्ट मिला, तो मैंने फिर इसे भी मंगा लिया है। अब इसको हम सेट इंस्टॉल करेंगे। तो प्लास्टिक भी काफ़ी अच्छा है इसका, देखने में लग रहा है।
आप भी चाहें तो अपने Garden ke liye इस तरह का ग्रो बैग मंगा सकते हैं, तो कम इसमें कम स्पेस में ढेर सारी वेजिटेबल्स आप इसमें ग्रो कर पाएंगे। तो ये देखिए, ये ग्रो बैग है दोस्तों, इसकी एक फिट गहराई है, बारह इंच की गहराई है इसकी, और तीन बाई तीन की इसकी लंबाई और चौड़ाई है। इसे इस, इसमें इसके इस शेप बने हुए हैं पाइप को इसमें लगाने के लिए, और जॉइंटर भी दिए हुए हैं, पाइप साथ में एक समान शेप में कटे हुए इन्होंने प्रोवाइड किए हैं। तो हमें करना बस इतना है कि पाइपों को उस जॉइंटर की मदद से जोड़ के इस ग्रो बैग में सेट करना है, इंस्टॉल करना है। तो चार पैर दे रखे हैं इन्होंने, और बाकी साइड से पाइपें जो उसे होल्ड करें, और ये कुछ कनेक्टर्स हैं, तो इन्हें हम खोल लेंगे और सबको अच्छे से इंस्टॉल कर लेंगे। तो दोस्तों इस प्रकार से देखिए हमें आ, सारे पाइपों को आपस में मदद जोड़ लेना है, और जोड़ने के बाद ये इसमें देखिए स्पेस दे रखा है इन्होंने, इसमें से पाइपें हमें निकाल के और फिर उसे स्टैंड की मदद से, देखिए ये पैर है उसका, और इस पैर से हम इसे जोड़ लेंगे। तो ये पैर से इसकी स्टैंड की मदद से जो ग्रो बैग है ये स्क्वायर शेप में ये अपने आप टिका रहेगा, खड़ा रहेगा। तो इसमें मिट्टी भरने से या पानी डालने से जो आ, मिट्टी इधर उधर गिर जाती थी, शेप सही से नहीं बन पाता था, तो ये प्रॉब्लम्स नहीं आती हैं। काफ़ी अच्छे हैं ये पीवीसी पाइप से सपोर्ट से जो ग्रो बैग आजकल आ रहे हैं। तो इसे मैंने देखिए इस प्रकार लगभग सारे इंस्टॉल कर लिए हैं सभी। तो अगर आप भी चाहें तो चूँकि मैंने ऑर्गेनिक बाज़ार डॉट नेट से आ, कुछ इससे पहले और भी शॉपिंग्स करी हैं, तो जो भी इनके प्रोडक्ट्स हैं काफ़ी अच्छे हैं और मुझे काफ़ी अच्छा लगा, तो मैं इनको रिकमेंड कर रहा हूँ कि आप भी अगर लेना चाहें तो इनकी वेबसाइट से ले सकते हैं। और ये देखिए दोस्तों, ये लास्ट आखिरी पैर है इसका, जिसकी मदद से हम इसे इंस्टॉल कर ले रहे हैं। अब आपको दिखाता हूँ मैं कि ये तीन बाई तीन इंच, तीन बाई तीन फुट का ग्रो बैग है ये। इसमें मिट्टी ज़्यादा लगेगी, पर एक ग्रो बैग में आप कोई भी वेजिटेबल्स अगर उगाना चाहते हैं, इसमें आप चाहें तो धनिया, पालक, मतलब लीफी वेजिटेबल्स या फिर टमाटर, बैंगन, मिर्च के पौधे भी काफ़ी अच्छे से ग्रो कर सकते हैं। तो इस प्रकार ये ग्रो बैग है। अब इसमें मिट्टी जो भरेंगे दोस्तों, चूँकि ज़्यादा मिट्टी आएगी तो नीचे हम एक लेयर इसमें डाल देते हैं। ये साथ में मैंने दोस्तों एक छः बाई तीन का भी मंगाया हुआ है। तो इसको मिट्टी जो भरने का तरीका है दोस्तों, इसमें हमने एक लेयर नीचे वेजिटेबल्स जो हमारे किचन वेस्ट निकलता है उससे डाल दिया है। और चूँकि नीचे इसका डबल फ़ायदा होता है, एक तो जो वाटर ड्रेन होता है तो वो जो इसका ड्रेनेज होल होता है उसको मिट्टी से ब्लॉक करने से बचाता है और धीरे धीरे ये गल के कंपोस्ट में परिवर्तित हो जाता है। तो नीचे हमने एक लेयर वेजिटेबल्स के जो वो हैं किचन वेस्ट है उन्हें डाल दिया है। अब इसके बाद हम इसमें करीब दो इंच मोटी परत मिट्टी की डालेंगे और फिर उसके बाद हम किचन वेस्ट करीब आधे ग्रो बैग तक किचन वेस्ट से भर देंगे और उसके ऊपर हम जो मिट्टी हम तैयार करते हैं उस मिट्टी से इस ग्रो बैग को भरेंगे और उस करीब छः से सात इंच की वो लेयर होगी मिट्टी की, छः इंच की मान लीजिए आप। और उसके बाद उसमें हम कोई भी वेजिटेबल्स लगा सकते हैं, चाहे आप उसमें लीफी वेजिटेबल्स लगाइए या फिर टमाटर, मिर्च, बैंगन के पौधे लगाइए, या फिर आप जो बीन्स या लोबिया सेम के पौधे हैं वो भी इसमें बड़े आराम से लगा सकते हैं। तो मैं आपको दिखाऊं दोस्तों कि इसमें मिट्टी मैंने दो इंच भर दी है। इस प्रकार आप भी मिट्टी भरकर, इससे होता क्या है कि हमें अलग से कंपोस्ट बना के फिर इसमें यूज़ करने से ज़्यादा बेनिफिट ऐसे ही मिलता है। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो, जानकारी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। बहुत बहुत।